सत्तर हजार का भाई तड़कता भड़कता gaming pc build आपके लिए इस वीडियो में लेकर आ गए हैं। रिसेंटली हमने पीसी बिल्ड्स के ऊपर वीडियो डालना शुरू किया है एंड आपका बहुत तगड़ा सपोर्ट देखने को मिल रहा है। एंड आप में से ही काफी लोग कह रहे हो कि भाई इतने वाला पीसी बनाओ, इतने वाला बनाओ, तो इसलिए सत्तर हजार वाला हम ले आए हैं। और कोई अगर आप pc build देखना चाहते हो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हो। प्राइसेस जो है ना भाई, मैं पहले आपको बता दूं, थोड़े बहुत वेरी करते रहते हैं, इसलिए मैंने ना डिस्क्रिप्शन में सारे ही प्रोडक्ट्स का लिंक दे रखा है, आप वहां से जाके जो है खरीद सकते हो। अब ये वीडियो आप इस साल देख रहे हो, अगले साल देख रहे हो या सौ साल बाद देख रहे हो, जो भी अपडेटेड प्राइस होगा आपको डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से पता चल जाएगा। तो फटाफट से भाई बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले भाई प्रोसेसर की बात करें तो इस pc build में हम यूज कर रहे हैं Ryzen 5 5600 का, जो कि के भाई एक छह कोर बारह थ्रेड का प्रोसेसर है। Ryzen 5 3600 आपको पता ही होगा भाई, एक टाइम पे बहुत पॉपुलर हुआ था, उसके बाद जो है अब ये 5600 आ चुका है। इस टाइम पे मैं 3600 भी ले सकता था, बट प्राइस डिफरेंस जो था ना वो ढाई तीन हजार रुपए का ही था, तो मैंने सोचा भाई ढाई तीन हजार रुपए ज्यादा देके थोड़ा लेटेस्ट वाला लेते हैं ना 5600। इसका जो मुझे प्राइस है वो पड़ा है भाई तेरह हजार पांच सौ रुपए का। प्रोसेसर भाई बोलने वाला है नहीं कोई चीज, बहुत तगड़ी परफॉर्मेंस है, छह कोर बारह थ्रेड मिलती है। बाकी टेस्टिंग तो आपको करके दिखाएंगे ही। मदरबोर्ड की बात करें तो भाई इस pc build में मैं यूज कर रहा हूं ओरस का B450 Elite। ये भाई ओरस का ना गेमिंग मदरबोर्ड है जो AMD के AM4 socket के साथ आता है एंड इसमें भाई AMD का जो 5000 सीरीज के प्रोसेसर है ना वो सपोर्टेड है। मदरबोर्ड जो हमें इस तरह से देखने को मिलता है, M.2 का इसमें आपको स्लॉट मिल जाएगा SSD के लिए, बाकी ये थोड़े बहुत और फीचर्स दे रखे हैं। प्राइस की बात करें भाई, MRP है इसका तेरह हजार चार सौ रुपए का, बट आपको ये आराम से भाई नाइनटी फाइव हंड्रेड रुपीज का मिल जाएगा। रैम की बात करें तो भाई मैंने इसमें XPG की बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज की DDR4 RAM का यूज करा है। टोटल सोलह जीबी यूज करी है, आठ आठ जीबी की दो स्टिक। एक का प्राइस लगभग लगभग दो हजार या इक्कीस सौ रुपए का, तो टोटल सेट आपको चार हजार रुपए का सोलह जीबी का मिल जाएगा। स्टोरेज की बात करें तो खाली मैंने इसमें भाई SSD का यूज करा है, क्रूशियल की P2 पांच सौ जीबी की। ये भाई M.2 NVMe SSD है। हार्ड डिस्क का हम यूज करते नहीं है क्योंकि हमने भैया NAS ले लिया, आपको पता ही होगा, शायद मैंने वीडियो डाल दी है नहीं डाली पता नहीं, बट डाल दी होगी तो आप देख लेना वो वीडियो भी, बहुत पैसा लगा था उस वाली NAS को खरीदने में भी भाई। तो ये जो SSD है ना हमारा सिर्फ विंडोज को इंस्टॉल करने के लिए और सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने के लिए यूज होगी। इसके बाद भाई अपने मेन कंपोनेंट की बात करते हैं जो कि है भाई ग्राफिक कार्ड। तो हमने यूज करा है एनवीडिया का RTX 3060 Inno3D brand का हमने लिया, और ये भाई आठ जीबी वाला नहीं बारह जीबी वाला ग्राफिक कार्ड है जो बहुत तगड़ी परफॉर्मेंस देता है। अब बोलने से तो क्या ही होगा, टेस्ट करके दिखाएंगे। इस टाइम पे मुझे भाई ये कार्ड सिर्फ और सिर्फ इकतीस हजार पांच सौ रुपए का मिला है। और मुझे याद है गेम सुख के टाइम पे जब शॉर्टेज चल रही थी चिप विप की, भाई साहब ये कहाँ साठ साठ सत्तर सत्तर हजार रुपए के कार्ड पहुंच गए थे। अब वापस से अच्छे दिन आ गए हैं तो हम भी खरीद लाए अपने लिए मस्त सा कार्ड। बाकी परफॉर्मेंस कैसी है इस कार्ड की वो तो अभी भाई टेस्टिंग करेंगे। पावर सप्लाई की बात करें तो भाई हमने इसमें 650 वॉट की पावर सप्लाई यूज करी है। ये भाई एक ब्रांड आया है EVGA करके, काफी ज्यादा फेमस हो रहा था ब्रांड, तो मैंने कहा कोई नहीं हमें भी भेज दो, हम भी देखते हैं कैसा है प्रोडक्ट। भेज दो मतलब खरीदा है, ऐसे नहीं कि कंपनी ने दिया है, बट इस स्पेसिफिकेशन के हिसाब से 650 वॉट काफी सही रहेगा। प्राइस की बात करें तो 4500 रुपीज का मैं ये साढ़े छह सौ वॉट का पावर सप्लाई पड़ा है। कैबिनेट की बात करें तो भाई गेमसुख डॉट इन के स्टोर के टाइम से ही मेरे पास काफी सारे कैबिनेट पड़े थे, तो मैंने उसी में से यूज कर लिया है एनटेक का DF600।
जो चार साढ़े चार हज़ार का कैबिनेट है, बट मेरे पास पड़ा था तो मैंने कहा यूज़ कर लेते हैं। फ्रंट में इसमें आपको ना तीन बड़े बड़े पंखे से मिल जाते हैं, तो मस्त मज़ा आ जाता है आरजीबी का तड़का वड़का। तो अब ना देर नहीं करते, फटाफट से पीसी को रेडी करते हैं बिल्ड करके, उसके बाद इसकी परफॉर्मेंस टेस्ट करेंगे और गेमिंग टेस्ट भी। तो थ्री टू वन गो। चलो भाई फटाफट से पीसी की टेस्टिंग कर लेते हैं और वही अपनी जो प्रथा चलती आ रही है, पहले हम बेंच मार्किंग करेंगे, जिसके लिए पहला सॉफ्टवेयर हम यूज कर रहे हैं थ्री डी मार्क। फटाफट से इसको फास्ट फॉरवर्ड करते हैं, लेट्स सी भाई क्या रिजल्ट्स निकल के आते हैं। ओ भाई साहब, स्क्रीन पे आप देख सकते हो टू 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 सेवन, मतलब ट्रिपल टू सेवन जो है ये हमारा स्कोर निकल के आया है। सेकंड टेस्ट भी हमने थ्री डी मार्क का ही करा, बट इस बार करा है सीपीयू प्रोफाइल। इसकी भी प्रोसेसिंग फटाफट से कर देते हैं एंड स्क्रीन पे आप जो है वो टोटल स्कोर देख सकते हो। नेक्स्ट सॉफ्टवेयर हमने यूज करा फाइनल फैंटेसी फिफ्टीन, टू के रेजोल्यूशन सेट किया एंड जो ग्राफिक्स थे भाई वो हाई पे थे एंड इसका भी जो है आप टोटल स्कोर अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। लास्ट बेंचमार्क हमने करे पीसी मार्क टेन, पूरा प्रोसेसिंग होने देते हैं फटाफट से एंड जो एंड का स्कोर है वो आप स्क्रीन पर देख सकते हो सेवन जीरो सिक्स थ्री निकल के आया है। ये तो हो गए भाई बेंचमार्किंग टेस्ट। अब करते हैं भैया प्रोडक्टिविटी, यानी कि कुछ सॉफ्टवेयर रन करके देखते हैं, जिसमें पहला सॉफ्टवेयर हमने रन किया यहाँ पे एडोबी का प्रीमियर प्रो। तो हमने अपने सोनी के ए सेवन एस थ्री की फोर के फुटेज जो है टाइमलाइन पर डाली एंड उसको अच्छे से एडिट किया, बिल्कुल स्मूथ एक्सपीरियंस था, कहीं पे भी सॉफ्टवेयर लैग नहीं किया। एंड उसके बाद जो है उस फाइल को एक्सपोर्ट पे लगा दिया एंड स्क्रीन पे आप देख सकते हो भाई एक्सपोर्ट भी जो है वो काफी फटाफट से हो रहा है। सेकंड सॉफ्टवेयर हमने टेस्टिंग करी एडोबी का एनिमेट। अगर आप एनिमेशन करना चाहते हो टू डी वाली तो वो आप इस सॉफ्टवेयर में कर सकते हो। इसमें भी जो है भाई बहुत स्मूथ एक्सपीरियंस रहा, सॉफ्टवेयर कहीं पर भी लैग नहीं कर रहा था एंड रेंडर स्पीड भी जो है वो काफी अच्छी खासी निकल के आई। थर्ड टेस्ट हमने किया एडोबी का फोटोशॉप। अब जब भाई इतने बड़े बड़े सॉफ्टवेयर चल गए तो फोटोशॉप तो बिल्कुल स्मूथ चलना ही था, आराम से थंबनेल वमनेल बनाया हमने, इसमें कोई दिक्कत इसमें भी नहीं आई। अब करते हैं भाई अपना फेवरेट टेस्ट जो कि है गेमिंग से रिलेटेड। सबसे पहले गेम हमने इसमें ट्राई करी भैया गॉड ऑफ वॉर 2018, 4K रेजोल्यूशन में भैया हाई सेटिंग्स में ये गेम चल रही है और स्क्रीन पे आप एफपीएस देख सकते हो अराउंड 100 के ऊपर ही एफपीएस कॉन्स्टेंटली हमें मिलते जा रहे हैं, कहीं कहीं पे तो 130 140 एफपीएस भी गेम में देखने को मिल रहे थे, तो मजा सा आ गया भाई खेल के। नेक्स्ट गेम हमने ट्राई करी पबजी पीसी, इसमें भी भैया 4K हाई सेटिंग्स में हमने खेला और इसमें तो भैया एफपीएस के रिकॉर्ड ही टूट गए, मतलब 200 250 300 300 एफपीएस भी आ रहे थे कई कई जगहों पर, क्रेजी भाई क्रेजी। थर्ड गेम हमने ट्राई करी कॉल ऑफ ड्यूटी, इसमें थोड़े से एफपीएस हमें कम देखने को मिले बट 4K अल्ट्रा सेटिंग्स में हम खेल रहे थे तो अराउंड 60-70 एफपीएस आ रहे थे गेम में, जो मतलब खेलने लायक तो काफी सही है बट उन नंबर्स के कंपैरिजन में छोटे हैं जो गॉड ऑफ वॉर और पबजी में आ रहे थे। देन हमने ट्राई करी भैया सी एस गो। अब इसमें एफपीएस काउंटर तो नहीं चल रहा बट <laughs> मेरे को पक्का पता है भाई ढाई सौ तीन सौ से ऊपर एफपीएस निकाल देता है ये पीसी। जब पबजी पीसी में दो सौ ढाई सौ आ गए तो सी एस गो तो ऑब्वियसली भाई उससे कम ग्राफिक इंटेंस गेम है, तो आराम से एफपीएस निकल जाते। एंड देन हमने लास्ट हमारी फेवरेट जी टी ए फाइव की टेस्टिंग करी फोर के हाई सेटिंग्स में, इसमें भी आप देख सकते हो भाई अराउंड एक सौ तीस एक सौ चालीस एफपीएस से ऊपर हमें रिजल्ट देखने को मिल रहे थे। तो मेरे हिसाब से भैया इस प्राइस पॉइंट पे गेमिंग में बहुत तगड़ा परफॉर्म किया हमारे इस पीसी ने। तो ये था भाई सत्तर हजार रुपए का एक तड़कता भड़कता gaming pc. टेस्ट आपने पूरा देख ही लिया, सारा प्रोडक्टिविटी, मल्टीटास्किंग, गेमिंग वेमिंग सब आपको करके दिखा दी। एंड मेरे हिसाब से भाई सत्तर हजार रुपए में आपको काफी अच्छा खासा सिस्टम मिल रहा है जिसमें आप अच्छी खासी टेन एटी पी लेवल की गेमिंग कर पाओगे। एंड साथ में अगर आप कंटेंट क्रिएटर हो तो एडिटिंग वेडिटिंग भी झेल लेगा। बाकी चैनल पे नए हो ना भाई सब्सक्राइब कर देना, वन मिलियन होने वाले हैं, अपना भी गोल्डन प्ले बटन आ जाएगा। और वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कर देना। बाकी कमेंट्स में जरूर बताना कितने हजार का या कितने लाख का pc build आप देखना चाहते हो, वो हम आपके लिए जल्दी से ले आएंगे। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and as always तीखे रास्तों पे नहीं पड़ना फीका। बाय।